Ayurved samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, madhumeh के साथ लोगों को हर दिन स्वास्थ्य समस्याओं के साथ सौदा करना पड़ता है। madhumeh खराब खान पान और अनियंत्रित आदतों की वजह से बढ़ जाता है। मगर आज हम आपको कुछ ऐसे देशी इलाज बताएंगे जो आप घर बैठे कर सकते हैं। प्राकृतिक कच्चा भोजन सभी प्रकार के रोगों के लिए सबसे अच्छी दवा है। कच्चा भोजन शरीर के एंजाइमों में मिल जाता है। ऐसे खाद्य पदार्थ जिन्हें कच्चा खाया जा सकता है उन्हें कच्चा भोजन बोलते हैं, जैसे कि स्प्राउट्स, फल, जूस, नट आदि। ऐसा कच्चा भोजन जिसमें फाइबर अधिक मात्रा में होता है, यही धीरे धीरे वो शुगर लेवल को शरीर से खींच लेते हैं और इससे शरीर में ब्लड शुगर का लेवल संतुलित रहता है। फाइबर ब्लड शुगर के लेवल को स्थिर रखने का सबसे अच्छा काम करता है। सेब, खुमानी, चुकंदर, जामुन, गाजर, खट्टे फल आदि फाइबर से भरपूर होते हैं। व्यायाम बिना किसी दवाई के madhumeh को नियंत्रित करने की क्षमता रखता है। ये रोग की गंभीरता को कम कर देता है और काफ़ी लंबे समय तक जटिलताओं के जोखिम को कम करता है। व्यायाम उन लोगों को ज़रूर मदद करता है जो शुगर से इसलिए ग्रस्त हैं कि उनका वज़न ज़्यादा है। व्यायाम इंसुलिन के प्रति संवेदनशीलता को कम करके टाइप टू madhumeh के मूल कारण से निपटने में मदद करता है। इसके अलावा नियमित व्यायाम कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने और उच्च रक्तचाप को कंट्रोल में रखने में मदद करता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप अपना madhumeh कंट्रोल कर सकते हैं और madhumeh को ठीक कर सकते हैं। तुलसी के पत्तों में ब्लड शुगर के लेवल को कम करने की शक्ति होती है। तुलसी के पत्तों में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट होता है जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करके एक्स्ट्रा शुगर कंटेंट को शरीर से निकलने में मदद करता है। इसके अलावा ईसबगोल की भूसी को भी ब्लड शुगर में इंसुलिन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। अगला है मेथी। मेथी का पानी पीने से शुगर से छुटकारा पाया जा सकता है। मेथी का पानी कैसे बनाते हैं वो आप हमारे पुराने वीडियोस में भी देख सकते हैं। अगला है करेले का जूस। करेले के जूस को स्टेरॉइड्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ये ब्लड शुगर को कम करता है। अगला है जामुन का रस। पत्ते, बीज ब्लड शुगर को हमेशा के लिए शरीर से ख़त्म कर देते हैं। आंवले का रस बहुत ही गुणकारी होता है और वो भी शुगर के साथ साथ कई और बीमारियों से भी निजात दिलाता है। कार्बोहाइड्रेट एंड कैलोरी से भरपूर शहद एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होने के साथ साथ शुगर को कम करके शरीर में ऊर्जा का प्रवाह बढ़ा देता है। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए nuskhe वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।